नमस्कार दोस्तों ज्वागत है आपको मेरे चान में फिर से इवार में हूँ आपकी वगी अंजली कौन कहता है कि मेरे बिना वो खुश है जरा उनके सामने हमारा नाम तो लेकर देखो जी है आपने सही सुना हम आज के डिली राशी फलकी बात कर रहे है सिबसे पहले आज उनका बर्टे है या फिर मैरे जनवर्सरी है उनको मेरे तरफ से धेर सारे गुटविशिस तो चलिए शुरू करते हैं जिंदगी में जीत और हार तो हमारी सोच बनाती है जो मान लेता है वो हार जाता है और जो ठान लेता है वो जीत जाता है आप भी ये ठान लीजिए कि आपको कुछ करकी दिखाना ही है कम से कम उन लोगों को दिखाओ जो आपका मज़ा को डाते हैं आगे बढ़ने वाला इंसान कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता जो दूसरों को नुकसान पहुंचाता है वे कभी आगे बढ़ी नहीं सकता जिंदगी में जो खो गया उसके लिए रोया नहीं करते और जो पा लिया उसे कभी खोया नहीं करते उनके ही इतारे चमकती हैं जो मजबूरियों में रोया नहीं करते आप भी हाथ पर हाथ धरकर मत बैठे रहीएगा ये जिन्दगी है जनाब जो कभी रुकती नहीं हमेशा चलती है आज अगर दुख है तो कल सुख भी जरूर होगा मन में जो है साफ साफ क्या दिना चाहिए क्योंकि सच बोलने से फैसले होते हैं और जूट बोलने से फासले होते हैं तो चलिए अब जान लेते हैं आज की डेली राशी फल की बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दू कि आज आपके लिए शुब रंग रहने वाला है नीला याने की ब्ल्यू और शुब अंक रहने वाला है साथ आज जो है आपको अपने काम पर बहुत ज़्यादा फोकस करने की जरूरत पड़ सकती है कुछ मसले ऐसे भी हो सकती हैं जो केवल आप ही सुलजा सकते हैं और कोई नहीं सुलजा सकता अपने एगो और अपने मत भीदों को दूर रग कर अपने काम को प्रात्मिक्ता सबसे पहले दीजेगा आज कई लोग फैसला लेने के मामलों में आप पर निर्भर भी रह सकते हैं ये तो अच्छी बात है आपके लिए आपके रिष्टे आज आपके कुछ बातों से प्रभावित हो सकते हैं इसलिए आपको अपनी बोल चाल में थोड़ा सावधानी बटनी होगी अपने लोगों के साथ अपनी बाचित खुले दिल और दिमाग से करें अपनी जो चीजें हैं उनको खुल कर बताईए कि आप क्या चाहते हैं आज जो हैं चंद्रमा का संचरण और राशी स्वामी मंगल की लाग भाव में स्थिती बहुत ही उत्तम ग्रह स्थिती बना रही है जादतर जो ग्रह हैं आपको बहुत कुछ बहतर दिने की कोशिश कर रहे हैं और ये सब चीजें किसी भी तरह से आपको मिल सकती हैं इसलिए समय का भरपूर फाइदा उठाई सदो प्योंग करें तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा राशी में स्थित चंद्रमा कभी-कभी भावो का मनहस्तिती बनाएगा आज के दिन जिसकी वज़े से कोई फैसला डावा डोल भी हो सकता है अलस से भी हो सकता है जिसकी वज़े से कोई काम भी आपका टाल सकते हैं इन सबी बातों का आपको ध्यान रखता ही होगा आज स्टूडन्स के लिए जो समय है वो थोड़ा मिला जुला कहा जा सकता है आज का दिन जो है आपकी कुशलता और योग्यता के प्रदर्शन के लिए भी हर तरह से अनकुल दिख रहा है ऐसे योग बने हुए है आपको अपने सहयोगियों से तारीफ मिल सकती है और हाँ आप क्योंकि है ही हकदारिशी के आपके कुश योजनाओं को लोग सरह सकते हैं आपके लिए समय जो आज का है अपनी नीजी उनती और आर्थिक से द्रिड़ता बाने का है यानि जो आप चाहते हैं वो आज से ही अभी से शुरू करे तो निश्चे ही सफलता मिल सकती है आपको अपने लोगों को बहतर तरीके से संभालना होगा इसे आपके रिष्टों में जो हैं और भी ज़्यादा प्रगारता आने की संभावना दिख रही है आजकल आपका अपने खुद की उपर विशेश ध्यान देना आपकी व्यक्तित्व को निखा रहा है आजकल कुछ आपको अपने परस्णालिटी को निखाने के विए भरसक प्रयास कर रहे हैं अपने लुकिंग अपने स्टाल को भी चेंज कर रहे है साधे साथ जो हैं अनिक्षेत्रों में भी उन्तिक के लिए प्रयास रख है वक्त आपकी पक्ष में ही रहेगा आज की दिन आज आप अपनी प्रभाविशाली वानी द्वारा परिस्थितियों को जादा अपनी पक्ष में करने के लिए सफ़ रह सकते हैं यानि आज आप अपनी मखुरवानी से अपने चीजों से जैसे आफ दूसरों को बताते हैं उसे आफ काफे लोगों को अपनी और आकर्षित करपाएंगे जैसे आपकी जो काम हैं वो जल्दी से बनते चले जाएंगे और लोग भी आँखी बात मान लेंगे कभी-कभी आपका अर्थेदिक स्वार्थी हो जाना मित्रों के साथ समन्द आज भी गार सकता है याद रखिए, मित्र बारबा नहीं मिलते इसलिए आप स्वार्ती मत होए उनसे दिल से रहे दिल के साथ आप बात्य करे आज किसी यात्रा या घोमने फिनने से बचना होगा, कहें भी बाहर बच जाएए खास कर बोड़े और बच्चे मत जाएए तो बहदर होगा कोई लाब तो नहीं होगा, बलकि काम का नुकसान भी हो सकता है आज भावुकता से भी आज आज आपको जो है वो बचना होगा आज जो है आप में से कुछ लोगों के लिए बहुत दिन खास रहने वाला है क्योंकि खास लोगों से मुलाकात हो सकती है या फिर किसी पुराने दोस का आज फोन भी आ सकता है जिसकी वज़े सोहें आज का जो दिन है आपके लिए यादगार साबित हो सकता है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लग लाइफ के बारे में पति-पत्नी की आपसी समंदों में आज मधुर्टा दिख रही है फिजूल के प्रेम समंदों में अपना समय बर्बात ना करें यानि कि अगर आप सीरियस हैं तभी आप इस रिष्टियों को आगे बढ़ाए पर ऐसे फ्लाटिंग करने से कोई भी खास फायदा नहीं देखने को बिलेगा उल्टा समय की बर्बाती होगी अपने प्रेमी को उन्हें विशेश महसूस करवाने के लिए उन्हें एक व्यक्तिगत नोट लिखे यानि कि आप सोचल साइट्स के द्वारा भी उन्हें ऐसे मेसेंजर्स कर सकते हैं या फिर आप लैटर भेज सकते हैं आज पती-पत्नी के सबंद सोहार्द पूरण भी रहेंगे घर में महमान का आगवन वातावरण को मनुरंजन बना सकता है या फिर कोई खुशी की ऐसी खबर मिल सकती है जिसे वातावरण में खुशाली चाह जाए या से मांगली का कारी समंदी यूजना भी बन सकती है आज अपने अहंकार को अलग रखेगा क्योंकि ये आपके रिष्टे के लिए विल्कुल भी अच्छा नहीं है क्योंकि जह अहंकार होगा रिष्टे में वहां कभी मिर रिष्टा ठहर नहीं सकता इसलिए रिष्टे को संचोई रखिए जैसे माला में मोती होते है बढ़ते हैं आगे हम करियर और बिजनस की दरब तो आज करियर बिजनस कहता है कि नौकरी पेशा व्यक्ति अपनी जॉब बदलने के लिए कोशिश ना करें क्योंकि जहां भी जाएंगे परिस्थितिया नहीं बदल सकती है इसलिए प्रेजन टाइम में जो चल रहा है उसी पर कारे करें जहां पर आप अब जॉब कर रहे हैं किसे बाहरी व्यक्ति का हस्ताक शेप ना होने दे अगर कोई बाहरी व्यक्ति हस्ताक शेप करता है तो इससे आपको ही नुक्सान हो सकता है या फिर आपसे बॉस भी नराज हो सकते है आपको काम पर बहुत ही जाड़ा ध्यान दे रहा है क्योंकि आपकी टीम को आपकी आसपास रहना बेहत पसंद है अपना कमिनिकेशन बहुती स्पश्च रखे, साफ रखे जिसे दूसरों को समझने में असानी हो सकती है कारेसल से भेजे गए माल की किसी वज़े से वापसी भी हो सकती है किसी वज़े से कोई नुक्सान छोटा मोटा आपको उठाना पर सकता है आपको हर चीज का ध्यान रखना होगा अपने कस्टमर की थिंकिंग का, कस्टमर की दिमान का अच्छे से ख्याल रखे तो बेटर डिजल्ट आपको बिजनस में देखने को बिल सकते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो आप से बहुत से जोट लोग जो हैं वो जोट सकते हैं कस्टमर नए बन सकते हैं नौकरे बेशे व्यक्ति भी धान लखे कि कोई भी ऐसा काम मत कीजेगा जिससे आपको बोस की जो है नराजगे सहनी पड़े जिस डेव बोस को कुछ करने के लिए वही काम करें जैसा कि उन्होंने बोला है आपको आपके जो वे बारिक विचार है उनको आपकी भागी दारद्वारा अप्रूव किया जा सकता है फाइनाइशल मामलों में आप काफी समयदारी से काम लेंगे आज आप काफी हद तक सेविंग्स कर पाएंगे चाहे वो जौब कर रहे हैं चाहे वो बिजनसमैन है काफी हद तक सेविंग्स होगी जिसे आने वाले दुनों में आप लोगों को जो है बहुत ही फाइदा देखने को मिल सकता है तो जलिए अब बढ़ते हैं आगे स्वास्ते की तरफ आज जो हैं आप में से काफी हद लोगों का जो स्वास्ते है वो पैटर और ठीक रहे हैं थोड़ी आलस की स्थिती बनी हुई हैं ऐसे सितारे कह रहे हैं और आराम जादा करने का मन भी हो सकता है लेकिन जादा आलस शरीर के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है दान सिर रिले टीर समस्याओं का इलाज आज आप करवा सकते हैं जिस मिमारी से आप पहले से परिशान थे वहिया जो मौसम की बदलाव की वज़़ा से भी सिर में भारी पन हो सकता है वैसे तो स्वास्त ठीक है चिंता ना करें शिरीर में गर्मी हो सकती है जिसके वज़ों से आप बहुत ही अजीब सा महसूस कर सकते हैं इसलिए आपको ठंडी चीजों पर भी थोड़ा जोर देना चाहिए तकने की मोच उत्पादक्ता को प्रभावित कर सकती है आप में से कुछ लोगों को जोडों का दर्द भी आज हो सकता है इस बात का आपको विशेश रूप से ध्यान लगना हुगा तो चलिए बात करते हैं आज की उपाए के बारे में आज आप के लिए विशेश उपाए तो सबसे पहले ये रहेगा कि आज आपको गाइत्रे मंत्र या फिर महामरितुजे मंत्र का जाप अवश्य ही करना चाहे है और साथ इसाथ में अगर आप हल्दी और चंदन का तिलक आपने इश्ट देव जिसको भी आप मानते हैं उसको लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा साथ इसाथ में अगर आप दान पुन्य करना चाहते हैं तो गुप्त रूप से दान कीजिए मैं हमेशा से हर बार यह कहती हूँ कि दान गुप्त करें और हाँ अगर आप दान अन का करते हैं तो बहुत अच्छा होगा तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलीगा धन्यवार